Hello student, welcome to this video. चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पे आपका जीव विज्ञान का जो पेपर होने वाला है अर्धवार्षिक परीक्षा का। चलिए सभी क्वेश्चन के आंसर हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका यहाँ पर सही विकल्प में कि द्विनिषेचन की खोज किस वैज्ञानिक ने करी थी। तो यहाँ पे आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, नवास्चिन। जो वैज्ञानिक थे नवास्चिन, इन्होंने हैं द्विनिषेचन की खोज की थी। नवास्चिन आप आंसर यहाँ पे याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, सेमनीफेरस नलिकाएं पाई जाती हैं। सेमनीफेरस नलिकाएं कहाँ पे पाई जाती हैं? सरटोली तो वृषण में पाई जाती हैं, आपको याद होगा। तो यहाँ पे सेमनीफेरस भी वृषण में ही पाई जाती हैं। आपको ऑप्शन नंबर ए याद रखना है, वृषण में सेमनीफेरस पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, एक विवाहित जोड़े से के पहले से 3 पुत्रियां हैं, वे अब चौथी संतान का सोच रहे हैं। इस भावी संतान के पुत्र होने की संभावना कितने प्रतिशत होगी? तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही होगा, 50%। अगला क्वेश्चन है आपका, चार्ल्स डार्विन की पुस्तक का नाम है। तो यहाँ पे चार्ल्स डार्विन ने जो पुस्तक दी थी उसका नाम यहाँ पे theory of mutation, origin of species. यहाँ पे इसका राइट आंसर जो होगा आपका ओरिजिन ऑफ स्पीसीज यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चार्ल्स डार्विन ने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक दी। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, रुधिर से होने वाला कैंसर है। तो ब्लड कैंसर जो है ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया नामक जो कैंसर होता है वो रुधिर ब्लड कैंसर होता है, ल्यूकेमिया आपको आंसर याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, लैक्टोबैसिलस दूध को दही से बदलते समय उसमें किस विटामिन की वृद्धि करते हैं? तो लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया होता है वो दूध को दही में बदलता है तो वो किस विटामिन का यूज़ करता है उसके लिए, है ना। तो किस विटामिन को उसमें इंक्रीज करता है ताकि दूध से दही बन जाए। तो यहाँ पे आपको आंसर याद रखना है विटामिन B12, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, अनुवांशिकी अभियांत्रिकी में खालिस्तान में आणविक कैंची, खालिस्तान नहीं है, आणविक कैंची की तरह प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे इसका आंसर आपको याद रखना है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज न्यूक्लिएशन। अगले क्वेश्चन में आपके रिक्त स्थान स्टार्ट होते हैं, श्वसन मूलें खालिस्तान पौधों में पाई जाती हैं। तो राइजोफोरा में जो है वो श्वसन मूलें पाई जाती हैं, राइजोफोरा। आप यहाँ पे आंसर याद रखेंगे राइजोफोरा, है ना। सभी के आंसर लिखते जाइए, पेन कॉपी ले लीजिए हाथ में तो बेटर रहेगा। पहला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है इसके बाद, भारत में सन 1951 में शुरू हुए परिवार नियोजन कार्यक्रम खालिस्तान के नाम से जाने जाते हैं, तो परिवार कल्याण के नाम से जाने जाते हैं। 1951 में जो भारत सरकार से शुरू हुए तो परिवार कल्याण, यहाँ पे आंसर याद रखेंगे आप, इस नाम से इन्हें जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, 21वें क्रोमोसोम में एक अतिरिक्त क्रोमोसोम आ जाने से खालिस्तान सिंड्रोम होता है। तो डाउन सिंड्रोम यहाँ पे हो जाता है, डाउन सिंड्रोम होता है, हो जाता नहीं है। 21वीं से एक अतिरिक्त क्रोमोसोम आ जाने पर डाउन सिंड्रोम, यहाँ पे आंसर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, खालिस्तान आनुवंशिकी अभियांत्रिकी द्वारा निर्मित प्रथम मानव इंसुलिन है। तो यहाँ पे ह्यूलिन आंसर याद रखेंगे आप, है ना। इस प्रकार से लिखेंगे, इसे मैं बता देता हूँ, ह्यूलिन।
इसे आप लिखेंगे चौथे के आंसर में। ह्यूलिन आनुवंशिकी अभियांत्रिकी द्वारा निर्मित प्रथम मानव इंसुलिन है। ह्यूलिन था जो इंसुलिन जो मानव द्वारा निर्मित प्रथम इंसुलिन है। अगला क्वेश्चन है आपका, दूध से दही का निर्माण खाली स्थान के द्वारा, तो लैक्टोबैसिलस के द्वारा होता है। इसको नहीं पता, सबको पता है, है ना। जिनके भी पता है आपको सबसे पहले आंसर कमेंट में करते जाइए, है ना, ताकि आपका रिवीजन होता जाए, आप लिखते जाएं तो आपको और अच्छा रहेगा। अगला क्वेश्चन है, खालिस्तान जीन वाहक का कार्य करता है, तो जीन वहन का कार्य कौन करता है? तो प्लाज्मिड जो होते हैं वो आपके जीन वहन का काम करते हैं, TI plasmid. इस प्रकार से आप आंसर लिखेंगे, टी कैपिटल लिखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, गोनोरिया के द्वारा होता है, खालिस्तान के द्वारा, किसके द्वारा होता है गोनोरिया? नेसेरिया गोनोरी नामक एक बैक्टीरिया होता है, उसके द्वारा होता है नेसेरिया गोनोरी। इसके द्वारा हमें या लोगों को गोनोरिया नामक रोग होता है, नेसेरिया गोनोरी। यहाँ पे आंसर याद रखेंगे, गोनोरिया किसके द्वारा? नेसेरिया गोनोरी के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे सही जोड़ियाँ बनाइए। पहला क्वेश्चन है आपका एनीमोफिली, यहाँ पे फर्स्ट वाले की जोड़ी आपकी मिल जाएगी यहाँ पे सी वाले से, वायु परागण यहाँ पे होता है। अगले की मिल जाएगी आपकी डी से, कीटों में परागण होता है, एंटोमोफिली। एनीमोफिली वायु परागण, एंटीमोफिली कीटों में परागण, है ना। इन दोनों में डिफरेंस है, याद रखिएगा, एनी वायु, एंटो कीटों में, है ना। अगला है आपका वृष्टि सृजनिका का सिद्धांत किसने दिया था यहाँ पे? सुआसेज, आंसर याद रखेंगे इसका, है ना। अगला क्वेश्चन है एंटीबायोटिक, यहाँ पे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ए नंबर का ऑप्शन यहाँ पे से। पांचवे की जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, यहाँ पे बी ऑप्शन से मिल जाएगी इसकी सही जोड़ी, बी से, इथिडियम ब्रोमाइड। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, धंसे हुए रंध्र, तो जी यहाँ पे आंसर है, मरुद्भिद पौधों में धंसे हुए रंध्र पाए जाते हैं। PBR 322 cloning वाहक है एक, तो यहाँ पे आंसर रखेंगे इसका इससे, है ना। इस प्रकार से आपकी सही जोड़ियाँ कंप्लीट हो जाती हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है आपके एक शब्द या वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्लेसेंटा से स्रावित होने वाले एक हार्मोन का नाम लिखिए। यहाँ पे एक हार्मोन का रिलैक्सेशन लिख सकते हैं आप, रिलैक्सेशन, है ना। मैंने यहाँ पे स्पेस ले लिया है ताकि मैं आपको आंसर लिख सकूँ, लेकिन वो उतना भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि उंगली से ठीक से लिखते नहीं बनता इस पर। अगला क्वेश्चन है आपका, IUD का पूरा नाम लिखिए। यहाँ पे रिलैक्सेशन ये आंसर है, आप याद रखेंगे, प्लेसेंटा से स्रावित होने वाला हार्मोन कौन सा है, रिलैक्सेशन। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, IUD का पूरा नाम लिखिए। तो इंट्रायूटेराइन डिवाइस होता है, इस प्रकार से आप लिखेंगे इसका आंसर इंट्रायूटेराइन डिवाइस।
है ना। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, ओपरन मॉडल किसने प्रस्तावित किया था? तो Jacob and Monod, Jacob and Monod ने जो है वो ओपरन मॉडल प्रस्तावित किया था। आंसर याद रखेंगे थर्ड वाले का। इसके बाद अगला क्वेश्चन, मलेरिया परजीवी का के वाहक का नाम है, तो प्लाज्मोडियम मलेरिया परजीवी का वाहक है, प्लाज्मोडियम, आंसर याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है इसके बाद, इंसुलिन की दोनों प्रोटीन किस बंध द्वारा जुड़ी रहती है? यहाँ पे इंसुलिन की दोनों जो प्रोटीन है वो किस बंध के द्वारा, उसका नाम क्या है? डाई सल्फाइड उसका नाम होता है, डाई सल्फाइड। यहाँ पे आंसर याद रखेंगे डाई सल्फाइड बंध। अगला क्वेश्चन है, लाइकेनों में शैवाल और कवक के मध्य कौन सा सहसंबंध पाया जाता है? सो सहोपकारिता पाई जाती है इन दोनों के बीच, शैवाल और कवक के मध्य। अगला क्वेश्चन है आपका, एमनियोसेंटेसिस प्रक्रिया गर्भावस्था में किस अवधि में अपनाई जाती है? तो यहाँ पे 15 से 20वें वीक में, है ना, ये आंसर याद रखेंगे, है ना। तो यहाँ पे आपके इतने ऑब्जेक्टिव के आंसर कंप्लीट हो जाते हैं। सभी क्वेश्चन के हमने आपको आंसर पूरी वीडियो एक अपलोड कर दी है जिसमें सभी के आंसर यहाँ पे इनके बताए गए, तो आप वो वीडियो जा करके देख लीजिए, सभी के आंसर मिल जाएंगे। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।